हेलो दोस्तों, James watson एक American molecular biologist and genetist है। James watson ऐसे पहले साइंटिस्ट है जिसने खुद का नोबेल पुरस्कार बेच दिया। इतना ही नहीं, अब तक के सबसे अमीर साइंटिस्ट सब में James watson को गाना जाता है। आज के इस vedio में हम James watson के बारे में जानेंगे और जानेंगे किस लिए James को नोबेल पुरस्कार दिया गया था और James ने नोबेल पुरस्कार को क्यों बेचा। नोबेल पुरस्कार किसी भी साइंटिस्ट के लिए सबसे महत्वपूर्ण सम्मान होता है। और ये भी जानेंगे कि कैसे James दुनिया के सबसे अमीर वैज्ञानिक बने, जिसका कुल संपत्ति 16 बिलियन डॉलर से ज़्यादा है। vedio शुरू करने से पहले अगर आप अब तक हमारे चैनल astrophilic zone को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करके घंटे को आइकन को दबा दो। तो आइए जानते हैं James की अर्ली लाइफ के बारे में। James watson का पूरा नाम James डॉनी watson है। James का जन्म अप्रैल 6, 1928 यूएसए के शिकागो में हुआ था। James का पिता का नाम James डी watson और माता का नाम जीन मिकेल है। पेशे से James का पिता एक बिजनेसमैन थे। James watson ने अपनी शुरुआती शिक्षा एच एम ग्रामर स्कूल और साउथ शोर हाई स्कूल से की। James को बच्चे से चिड़िया सब में कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट था। उसे दिन भर चिड़िया को देखने में अच्छा लगता था। उसने अपनी इच्छा अपने पिता को बताया और उसके बाद उन्होंने बीएससी ऑर्थोनोलॉजी पढ़ने के लिए स्टार्ट किया। James watson को किताब पढ़ने में कुछ ज़्यादा ही रुचि था। इस दौरान James ने कई सारी किताब पढ़ा, पर इन सब किताब में से व्हाट इज़ लाइफ नामक किताब पढ़ने के बाद उनका इंटरेस्ट जेनेटिक की तरफ चला गया। James ने ऑर्थोनोलॉजी छोड़कर जेनेटिक्स पढ़ने लगे। सन 1947 में James ने अपनी बीएससी की डिग्री जूलॉजी में हासिल की शिकागो यूनिवर्सिटी से। उसके बाद 1950 में उन्होंने इंडियाना यूनिवर्सिटी से पीएचडी की डिग्री हासिल की। 1950 में watson ने नेशनल रिसर्च काउंसिल के मार्क फेलो के रूप में कोपनहेगन में उनकी पीएचडी की पढ़ाई शुरू की। इस समय के दौरान उन्होंने बायोकेमिस्ट हरमन क्लर्क और बाद में माइक्रोबायोलॉजिस्ट ओले मिलियो के साथ काम किया और dna की संरचना की जांच करने के लिए बैक्टीरियल वायरस का अध्ययन किया। 1991 में बसंत में वो कलकर के साथ नेपल्स के जूलॉजिकल स्टेशन गए, जहां उन्होंने मोरिक विकेल्सन के शुरू मुलाकात की और पहली बार क्रिस्टल dna के एक्सरे डिफ्रैक्शन पैटर्न को देखा। watson को dna स्ट्रक्चर के लिए एक्सरे डिफ्रैक्शन मेथड को बुझना बहुत ही ज़रूरी था, इसलिए एक्सरे डिफ्रैक्शन मेथड सीखा। उसी दौरान उन्होंने मोलिकुलर बायोलॉजिस्ट फ्रांसिस क्रिक के साथ मिले। उन्होंने dna की संरचना को समझने में अपनी रुचि साझा की। watson और क्रिक ने जल्द ही अपना ऐतिहासिक काम शुरू किया। वो दोनों ने डबल हेलिक्स कॉन्फ़िगरेशन को खोजा, जो एक घुमा सीढ़ी जैसा था।
उनके मॉडल ने यह भी दिखाया कि डीएनए मॉलिक्यूल कैसे खुद को डुप्लीकेट कर सकता है। उन्हें मई 1953 में ब्रिटिश पत्रिका द नेचर में molecular structure of nucleic acid structure for DNA publish करवाया। इस काम के लिए उन्हें 1962 में नोबेल पुरस्कार से भी नवाजा गया। James watson सबसे ज़्यादा विवाद में तब आया जब उन्होंने खुद का नोबेल पुरस्कार बेचने का निर्णय लिया। इससे पहले ऐसा कोई भी नोबेल पुरस्कार विजेता नहीं था जिसने अपना नोबेल पुरस्कार बेचा था। James ने नोबेल पुरस्कार 4.1 मिलियन डॉलर में रशियन बिलियनियर एलिसर यूस्मेनोव को बेचा। James ने नोबेल पुरस्कार बेचने का कारण साइंटिफिक डिस्कवरी को सपोर्ट करना और अपने परिवार को आर्थिक रूप से सहयोग पुरियाना था। बाद में जाकर एलिसर जो नोबेल पुरस्कार James से किने थे, James को वापस कर दिया। बिलियनियर एलिसर कहते कि मेरे लिए बहुत ही सम्मानजनक बात है कि मैं किसी साइंटिस्ट को मदद कर सकूं जिसने आधुनिक विज्ञान के लिए योगदान दिया है। आज James watson का नोबेल पुरस्कार उसी के पास है। अब आप सब सोच रहे होंगे जो साइंटिस्ट आर्थिक स्थिति के कारण खुद का सबसे महत्वपूर्ण सामान बेचने पड़ा था, वो कैसे दुनिया के सबसे अमीर साइंटिस्ट बन गए। नोबेल पुरस्कार वापस मिलने के बाद James watson ने फेसबुक लगातार कई सारे क्षेत्रों में इन्वेस्टमेंट किया, कई सारे रिसर्च सेंटर को प्रमुख बना। आज उनके पास 16 बिलियन डॉलर से ज़्यादा की संपत्ति है। James watson ने 1968 में एलिजाबेथ के साथ शादी किया। उससे उनको रिट्स और डिनैन वैटसन नाम का पुत्र हुआ। हेलो दोस्तों, ये वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। यूट्यूब पर ये ऐसा पहला चैनल है जो सिर्फ वैज्ञानिक को जीवन पर आधारित है। अगर आपको वैज्ञानिक के बायोग्राफी जानने में अच्छा लगता है तो हमारे चैनल astrophilic zone को सब्सक्राइब कीजिए। ये वीडियो पर हम सौ लाइक का एम रखते हैं। अगली वीडियो तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching this video.